नमस्ते मेरे प्रिय मित्रों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel doctor Dhiraj physiotherapy clinic में और मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर धीरज। दोस्तों, हर हफ्ते की तरह इस बार भी मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आया हूँ जिससे आपकी डे टू डे जो दिनचर्या है उसमें क्या प्रॉब्लम्स होती हैं या जिसको आप ठीक कर सकते हैं ताकि आपका हेल्थ अच्छा रहे। दोस्तों, आज का टॉपिक है मेरा पॉस्चर। पॉस्चर एक टर्म है जो आप कई बार सुनते होंगे अपने मित्रों से, अपने डॉक्टर से कि ये पॉस्चर प्रॉब्लम है, ये पॉस्चर आपका ठीक नहीं है। कभी-कभी बच्चों को भी पेरेंट्स बोलते हैं पॉस्चर ठीक रखो अपना, ये पॉस्चर तुम्हारा ख़राब है। तो दोस्तों, ये पॉस्चर क्या है? मित्रों, ये पॉस्चर जो है पोजीशन नाम के एक टर्म से आया है। कई सारे इसके बेसिक टर्म्स हैं, लेकिन इसका ग्रीक ओरिजिन है और पोजीशन से आया है ये। तो पोजीशन किस चीज़ की? पोजीशन जो है पॉस्चर के रिलेशन में जब पोजीशन की बात करते हैं तो हमारी पोजीशन ऑफ जो हेड है वो हमारे शोल्डर्स के पोजीशन में कहाँ पर है, और जो शोल्डर्स हैं वो हिप के पोजीशन में, हिप के रिलेशन में कहाँ पर है। क्या ये आगे हैं, क्या ये पीछे हैं बहुत, क्या ये आगे को शोल्डर्स झुके हुए हैं, और ये किस अवस्था में है एक दूसरे के रिलेशन में। तो दो तरह के पॉस्चर होते हैं, स्टैटिक पॉस्चर और डायनामिक पॉस्चर। स्टैटिक पॉस्चर वो जिसमें हम एक पर्टिकुलर पोजीशन में रुक करके अपना काम करते रहते हैं, जैसे लिखना, सोना, बैठना और आ, आ, लेटना, ये सब पॉस्चर स्टैटिक पॉस्चर है। और डायनामिक पॉस्चर क्या है? जब हम चलते हैं तो किस तरह से चलते हैं, जब हम कुछ एक्शन कर रहे होते हैं तो किस तरह के एक्शन में कर रहे होते हैं। जैसे चल रहे हैं तो अगर हम टेढ़े होकर चल रहे हैं तो हमारा पॉस्चर गड़बड़ है। अगर हम एक तरफ ज़्यादा वजन लेके चल रहे हैं तो हमारा पॉस्चर डायनामिक पॉस्चर गड़बड़ है। So static and dynamic posture दो तरह के पॉस्चर्स बेसिकली होते हैं। तो दोस्तों, पॉस्चर को कैसे ठीक किया जाए और पॉस्चर को कैसे पहचाना जाए, ये दोनों चीज़ों की जानकारी आज मैं आपको दूंगा। और पॉस्चर के जो सबसे ख़राब जो इफेक्ट हो सकते हैं उसके बारे में भी थोड़ी जानकारी ज़रूर दे दी जाए आपको आज। देखिए, इसमें जो मेन प्रॉब्लम्स जो सबसे ज़्यादा जिसके लिए डॉक्टर्स के पास जाते हैं लोग, वो है पेन। जो फिजियोथेरेपिस्ट के पास ज़्यादातर जाते हैं वो है पेन। पॉस्चर की वजह से स्ट्रेन हो जाना, तो पेन जो है एक प्रॉब्लम है। उसमें भी जो सर्वाइकल की प्रॉब्लम्स या फिर डिस्क की प्रॉब्लम्स या फिर आपके नी पी नी की प्रॉब्लम, ये सब कुछ आपके पॉस्चर की वजह से गड़बड़ हो सकती है। इसलिए अगर आपको पॉस्चर को ठीक रखना है तो सबसे पहले ये जानना होगा कि ये गड़बड़ पॉस्चर है क्या, BAD POSTURE है क्या। तो सबसे पहले स्टैटिक पॉस्चर से शुरू करते हैं। स्टैंडिंग में जैसे मैं आप मुझे देख पा रहे हैं सामने, तो इस पॉस्चर में आप ये देख सकते हैं कि मैं साइड कितना अपने मिड लाइन से खड़ा हूँ, या क्या मैं एक तरफ वेट लेके खड़ा हुआ हूँ इस तरह से, या मैं दोनों तरफ दोनों पैरों पर बराबर खड़ा हूँ। मेरे दोनों कंधे जो हैं वो बराबर डिस्टेंस पर हैं ज़मीन से, या एक कंधा ज़्यादा दूर है और एक कंधा ज़्यादा उठा हुआ है। ये एग्जामिनेशन आप सामने से कर सकते हैं, अपने मिरर के थ्रू कर सकते हैं या किसी और की हेल्प से कर सकते हैं। लेकिन जब आपको दूसरा कर्व देखना है, जिसको हम लोग साइड व्यू बोलते हैं, तो साइड व्यू में आपको देखना है कि आपके कंधे जो हैं वो आपके हिप्स के ठीक ऊपर हैं कि नहीं हैं, या वो आपके मिड लाइन से कहीं आगे की तरफ तो नहीं चले गए हैं, राउंडेड शोल्डर जिसको बोलते हैं, या फिर कंधे बहुत ज़्यादा पीछे तो नहीं हैं। तो ये कान जो है आपके ठीक कंधे के ऊपर आने चाहिए और कंधा ठीक आपके हिप के ऊपर आना चाहिए। ये आपका गुड पोस्चर है। और अगर ऐसा नहीं है तो वो बैड पोस्चर की श्रेणी में चला जाता है। दोस्तों, कहते हैं पोस्चर जो है वो आपकी एटीट्यूड, आपके मेंटल हेल्थ को भी अच्छा रखता है। अगर आपका पोस्चर ऐसे रहेगा, झुका हुआ सा राउंडेड शोल्डर, झुका हुआ स्पाइन झुकी हुई रहेगी, तो आपके विचार भी वैसे ही नेगेटिव होंगे। तो दोस्तों, एक टेक्स्ट बुक है हमारे फिजियोथेरेपी में जो हम लोग अपने डिग्री कोर्सेज में पढ़ते हैं, डेना गार्डनर नाम के एक राइटर ने लिखी थी, रिसर्चर थे, तो उन्होंने लिखी थी और उनका कहना था कि पोस्चर जो है आपका एटीट्यूड डिटरमिन करता है और एटीट्यूड आपका पोस्चर डिटरमिन करता है। तो मैं आज इस, आजकल इसको बहुत ही रेलेवेंट मानता हूँ। पहले से ही ये बड़ी रेलेवेंट चीज़ मानी गई है, देखी गई है। तो दोस्तों, पोस्चर का इसी तरह से आप पहले पता लगा लीजिए। ये आपका स्टैंडिंग पोस्चर की बात मैंने कर दी। अब हम बात करते हैं सिटिंग पोस्चर की। इस पोस्चर में बैठने का एक जो और जो नेगेटिव इफेक्ट्स पड़ रहे हैं वो आपके सर्वाइकल के लिए भी पड़ेंगे और डिस्क के लिए भी पड़ सकते हैं। तो ये ये कॉन्स्टिपेशन, लंग कैपेसिटी और cervical and disc, everything is going to be disturb. सभी चीज़ की प्रॉब्लम हो सकती है आप इस तरह के पोस्चर में रेगुलर रहेंगे तो। तो इसको आपको अवॉइड करने के लिए आपको रेगुलर ट्रेनिंग करनी है अपने सामने में, और जो है बार बार रिपीट हो, बार बार ये टर्म आपके सामने आना ज़रूरी है। अगर आप ये चीज़ बार बार ट्रेन नहीं करेंगे तो जब भी आप देखेंगे कि आप सोचेंगे कि मैं तो अच्छे पोस्चर में रहना चाहता हूँ, लेकिन बार बार ये पोस्चर जो है मेरा ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए इसको ठीक करने का सबसे पहला जो स्टेप है वो है रूटीन ट्रेनिंग, और उसके लिए रेगुलर जो रेगुलर रिमाइंडर। तो रेगुलर रिमाइंडर के लिए you have to put some poster, आपको कुछ अपने सामने पोस्टर या रिटर्न में लिखना होगा, या अच्छे पोस्चर के ज़रूर कुछ फ्लैश अपना बना लीजिए, कुछ देर में रिमाइंडर आ जाए आपके फ़ोन पे या आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे आ जाए, जिसमें आप स्ट्रेट बैठ सकें, सीधे काम कर सकें। आपके arms should be supported on something and your hand should be well supported while you are working on keyboard. जब कीबोर्ड पे काम करें तो बिल्कुल सपोर्टेड होना चाहिए। आपके शोल्डर्स बिल्कुल आपके हिप के ऊपर होने चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि शोल्डर बहुत आगे चले गए, आर्म्स आगे चले गए एंड इट इज़ अनसपोर्टेड, ऐसा नहीं होना चाहिए।
गुड पोस्चर जो वर्किंग पोस्चर है कंप्यूटर्स के लिए, वो मैं एक अलग वीडियो इसके लिए बनाऊंगा कि किस तरह का होना चाहिए। लेकिन बेसिक जो है आपको जो मैंने फर्स्ट अलाइनमेंट्स बताए, साइड से अलाइनमेंट, साइड से अलाइनमेंट का ध्यान रखना है आपको। और बीच-बीच में आप आधे एक घंटे में एक बार अपने आप को स्ट्रेच करना है। लोअर बैक को स्ट्रेच करने के लिए आप देखेंगे तो ऐसे आप होल्ड करके थोड़ी देर तक रखें ताकि लोअर बैक स्ट्रेच हो जाए, सिर्फ लोअर बैक के लिए, you know tuck in करना है पेट को और ये पोर्शन पे आपको स्ट्रेच फील हो, गुड स्ट्रेच फील हो गया तो समझिए आपकी स्ट्रेचिंग हो गई फॉर 15 सेकेंड्स और 20 second. You do it and do not forget, कभी मत भूलिए कि आप जब भी बैठे-बैठे काम करें तो खड़े होकर के एक बार स्टैंड अप होकर के ज़रूर अपने पोस्चर को स्ट्रेट कर लें। ताड़ आसन करें, हाथ को ऊपर उठा लें, ऊपर स्ट्रेच करें और खींच के रखें थोड़ी सेकंड्स के लिए, 5 सेकंड्स के लिए, और फिर साइड से ले आएँ। जब ऐसा लाएंगे तो अपने आप आपका पोस्चर देखिए साइड से तो शोल्डर्स रिट्रैक्टेड हैं, ओवर रिट्रैक्टेड नहीं होने चाहिए, रिलैक्स्ड होने चाहिए और एकदम आ, बिल्कुल आपके शोल्डर्स जो हैं वो हिप के ठीक ऊपर है। ये आपका हिप है, हिप के ठीक ऊपर है शोल्डर्स, और आपकी चिन भी आगे नहीं जानी चाहिए, आपकी चिन ऐसे होनी चाहिए। ये पोस्चर आप बार बार रिज्यूम करें, बार बार इसकी प्रैक्टिस करें तो ये अपने आप पोस्चर धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगा। रिपीटेशन बहुत ज़रूरी। ताड़ासन के बाद ज़रूरी है कि आप अपने टमी को टक इन करें, पोस्चर को सीधा रखें और बटक्स को इन करें और घुटने रिलैक्स रखें, ज़्यादा टाइट नहीं, लेकिन टमी को टक इन एंड बटक्स जो है वो स्क्वीज इन टाइप होने चाहिए। चिन बहुत पीछे नहीं जानी चाहिए, रिलैक्स होनी चाहिए। Shoulder should be above the hip and in the line with the ear. तो ear, shoulder and this hip should be in the straight line, right. So ये पोस्चर हमें बार बार रिज्यूम करना है। इसको, इसके में जो बाधा आती है, जो पोस्चर प्रॉब्लम करती है, जो मसल्स की जो टाइटनेस है जो प्रॉब्लम करती है, वो है आपके हिप फ्लेक्सर्स मसल्स। तो हिप फ्लेक्सर मसल को हमें स्ट्रेच करने के लिए सिंपल दोनों हाथों से आप ऐसे पकड़ सकते हैं या एक हाथ से कुछ चीज़ होल्ड करके फ्रंट ऑफ द थाई को स्ट्रेच करेंगे और 30 सेकेंड्स या 20 सेकेंड होल्ड करके रखेंगे, बॉडी स्ट्रेट बनाए रखेंगे और धीरे धीरे करके छोड़ देंगे। इसी तरह से दूसरे पैर को भी स्ट्रेच करेंगे और बॉडी स्ट्रेट रखेंगे। इस तरह से स्ट्रेच करना ज़रूरी है। तो हिप फ्लेक्सर को स्ट्रेच करना बहुत ज़रूरी है। फ्रंट ऑफ the थाई, जो अपर थाई मसल्स हैं उनको स्ट्रेच करना बहुत ज़रूरी है और टमी टक इन करना है। एब्स के लिए और कोर मसल्स के लिए जो एक्सरसाइज करनी है वो हम आपको वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में दिखा। तो दोस्तों, इस वीडियो से आपको क्या जानकारी मिली, आप अपने पोस्चर को ध्यान रखने में आपको बहुत बहुत मदद मिलेगी। और जो भी आपको इस संबंध में प्रश्न हो, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर मुझसे पूछेगा। कुछ आपको फीडबैक देना हो, सजेशन देना हो और कुछ प्रशंसा ही करनी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कीजिएगा। और लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना नहीं भूलिएगा। और अपने BAD POSTURE के बैड इफ़ेक्ट से बचने के लिए इस वीडियो को आप बार-बार देखिएगा और इससे लाभ उठाइएगा। धन्यवाद।